नमस्ते, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि मैंने जो एक वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया था कि अगर आप भी आंगनबाड़ी सेविका या फिर सहायिका के पद पे काम करने चाहते हैं तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है, क्योंकि आंगनबाड़ी की जो भी वैकेंसी निकाली जाती है वो जो है सभी ज़िलों में एक बार नहीं निकाली जाती है। तो मैंने पिछली बार जो है बेगूसराय ज़िले के अंतर्गत जो वैकेंसी आई थी उसके रिगार्डिंग मैंने आपको जानकारी दिया था। तो आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके कहा था कि सर इस ज़िले के लिए आया है कि नहीं, उस ज़िले के लिए आया है कि नहीं, उसके बारे में बताइए। तो अभी जो है रिसर्च करने के बाद यहाँ पे जो सीहोर ज़िले हैं उसके रिगार्डिंग जो यहाँ पे आंगनबाड़ी की भर्ती अच्छा खासा निकाली गई है। अगर आप भी सीहोर ज़िले से आते हैं तो कहीं ना कहीं जो ये वैकेंसी जो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है, क्योंकि इसमें जो है 8वीं से लेकर 10वीं पास जो भी महिलाएँ होती है वो जो है इस फॉर्म को फिल कर सकती है और आंगनबाड़ी जो सेविका होती है फिर सहायिका होती है उसके पद पर काम कर सकती है। तो वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो शुरू करने से पहले आप कौन से ज़िले से आते हैं एक बार कमेंट करके बताइएगा, उसके रिगार्डिंग भी जैसे ही वैकेंसी आती है तो आपको हम बताने की कोशिश करेंगे। वीडियो लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप करना है eazytonet.com। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आंगनवाड़ी वैकेंसी 2022 इन बिहार एक आर्टिकल लिखा गया है, इसको ओपन करेंगे। इसका हम डायरेक्ट जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, जहां से क्लिक करके आप आ सकते हैं। यहाँ पे आपको अलाउ कर लेना है, जब भी हम पोस्ट लिखेंगे तो आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो अलाउ के बटन पर क्लिक करके अलाउ कर लीजिएगा। नीचे आइएगा तो सबसे पहले आप सभी को पता ही है कि मैंने बता दिया कि ये जो है सीहोर ज़िला के लिए निकाली गई है। अब ऐसा नहीं है कि सीहोर ज़िले के सभी लोग अप्लाई करेंगे, कुछ प्रखंड है, कुछ पंचायत है, वही लोग अप्लाई इसमें कर पाएंगे, ठीक है। नीचे आएंगे तो सबसे पहले देख सकते हैं कि जो भी प्रखंड दिया गया है, पंचायत दिया गया है, वार्ड दिया गया है, उसके अंतर्गत जो भी जानकारी दिया गया है यहाँ पे दिया गया है। आप इसको देखेंगे या फिर आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको जो है सारा जानकारी मिलेगा, लेकिन आपको चिंता नहीं करना है, सिंपल सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन करके एक बटन दिया गया है जिसके सामने क्लिक here का बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। तो इस तरह से नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाता है और इसी के रिगार्डिंग आपको हम सारा जानकारी बताएंगे, कैसे फॉर्म को फिल करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखे गए हैं, मतलब इसमें क्या क्या मांगे जाते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं कि ये जो है सीहोर जिला से निकल के आया हुआ है, आपको साफ साफ यहाँ पर दिख रहा होगा। विज्ञापन जो संख्या है एक दो हज़ार बाईस तेईस है, ठीक है, यहाँ पर समझ लीजिएगा। अब नीचे आइएगा तो सबसे पहले हम समझते हैं कि इसमें जो है कौन लोग आवेदन करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए उससे पहले आप ये समझ लीजिए कि जो वैकेंसी है कौन-कौन से वार्ड के लिए निकाली गई है। देख सकते हैं कि जो वैकेंसी है सेविका और सहायिका के लिए है। सबसे पहले सीहोर के अंतर्गत जो भी प्रखंड आते हैं उसका नाम यहाँ पे दिया गया है, उसके बाद पंचायत का नाम दिया गया है, वार्ड दिया गया है और आंगनबाड़ी जो केंद्र है वो दिया गया है। और इसमें कितने रिक्त पद है, कौन से वर्ग के लिए है, आम सभा का स्थल क्या है और आम सभा का जो संभावित तिथि है वो क्या है, यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि यहाँ पे पुरनहिया कोई प्रखंड है जिसके अंतर्गत दोस्तिया कोई पंचायत है, जिस पंचायत के आठ नंबर वार्ड में सैंतालीस नंबर आंगनबाड़ी केंद्र में देख सकते हैं कि सेवखा का जो है पद यहाँ पे रिक्त है और सहायिका का जो है यहाँ पे पद रिक्त नहीं है। मतलब जहाँ पे डैश दिया है इसका मतलब ये है कि यहाँ पे पद खाली नहीं है, लेकिन जहाँ पर रिक्त लिखा हुआ है इसका मतलब ये समझिए कि यहाँ पे जो है पद रिक्त है। तो सेविका का जो है पद यहाँ पे रिक्त है। और कौन सा कैटेगरी के लोग फॉर्म फिल करेंगे, देख सकते हैं कि यहाँ बताया गया है कि सामान्य वर्ग के जो भी महिला है इस फॉर्म को फिल कर सकती है। अनुजाति बैठक में जो है यहाँ पे देख सकते हैं कार्यस्थल का जो मतलब दिया गया है, कौन सा आम सभा लगेगा, कौन सा स्थल पर लगेगा, तो यहाँ पे बताया गया है। डेट क्या रहेंगे ये भी बताया गया है, इसको एक बार रिकॉल कर लेंगे, देख लेंगे। इस तरह से देख सकते हैं कि पूर्णिया में ही अलग अलग यहाँ पे पंचायत में जो है देख सकते हैं कि यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, जिसके रिगार्डिंग सभी जानकारी यहाँ पे बताया गया है। साथ ही साथ आप नीचे आएंगे तो और भी मतलब यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जैसे कि आपको हम दिखा देंगे। देख सकते हैं कि इस तरह से जो है बहुत सारे ऐसे जो है रिक्त पद निकाले गए हैं, जिसके हिसाब से आप यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा वार्ड है, क्या आंगनबाड़ी संख्या है और उसके बाद क्या डेट रखे गए हैं, तो ये आपको देख लेना है। अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के लिए क्या क्या योग्यता रखे जाते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि जो भी आंगनबाड़ी सेविका है, अगर वो मैट्रिक पास कर ली है या फिर उसके समकक्ष कोई भी कोर्स कर रखी है तो वो जो है मतलब इसमें अप्लाई कर सकती है। वही हम बात करें आंगनबाड़ी सहायिका की, तो सहायता का जो न्यूनतम शैक्षिक योग्यता होता है वो जो है आठवीं होता है, यानी कि सहायिका बनने के लिए कोई महिला आठवीं तक पास है, आठवीं पास कर ली है तो जो है फॉर्म को फिल कर सकती है। उसके बाद हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उम्र के रिगार्डिंग हम बात कर लेते हैं। तो उम्र यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि 18 से लेकर 40 वर्ष के बीच में होना चाहिए। और ये जो है सेविका सहायिका जो है पैंसठ वर्ष तक काम करती है, यानी कि पैंसठ वर्ष तक जो है उनको काम करना होता है, इस बात को समझिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि मतदाता एवं निवासी होने की योग्यता होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आप सभी को पता ही है कि जो भी आंगनबाड़ी की वैकेंसी निकाली जाती है वो जो है संबंधित वार्ड के लोग ही यहाँ पे आवेदन करते हैं। तो वही चीज़ बताया गया है कि मैपिंग पंजी के अनुरूप जो है संबंधित वार्ड या फिर ग्रामीण क्षेत्र या फिर शहरी क्षेत्र का स्थायी निवासी एवं मतदाता होना अनिवार्य होगा, यानी कि जहाँ से भी वैकेंसी निकल के आई हुई है वहीं के आप मतदाता सूची में आपका नाम होना चाहिए और वहाँ के जो है अस्थायी आप निवासी भी होने चाहिए। और साथ ही साथ जो भी आवेदिका फॉर्म फिल करेगी, जैसे कि जो भी महिला फॉर्म फिल करेगी उसका पति या फिर ससुर का नाम जो है उस वार्ड की जो मतदाता सूची होती है उसमें जो है नाम अंकित भी होना चाहिए, ठीक है, इस बात को समझिएगा। अब यहाँ पे समझ लीजिए कि कौन-कौन महिलाएं इसमें फॉर्म फिल नहीं कर सकती है। यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि कोई महिला जिसकी आय बारह हज़ार या उससे ज़्यादा है वो फॉर्म को फिल नहीं करेगी। जनप्रतिनिधि संबंधित प्रखंड के जन वितरण प्रणाली, यानी कि मान लीजिए आप वार्ड, मुखिया, पंचायत समिति या फिर जो भी जनप्रतिनिधि होते हैं उसके घर मतलब वो हैं तो नहीं फॉर्म फिल करेंगे।
संबंधित प्रखंड के आप डीलर वगैरह वगैरह है तो फॉर्म को नहीं फिल करना है, आपको यहाँ पे अयोग्य माना जाएगा। साथ ही साथ आपके ऊपर किसी प्रकार का न्यायालय से दंडित किया गया है तो भी आप आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के लिए चयनित नहीं किया हो सकती है, ठीक है, इस बात को समझिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि आंगनबाड़ी जो सेविका सहायिका है उनका जो है चयन कैसे किया जाएगा। तो चयन के रिगार्डिंग बताया गया है कि जो भी बाल विकास सेवाएं हैं उसके अंतर्गत जो निदेशालय के द्वारा जो भी मार्गदर्शिका बनाए गए हैं उसके समय समय पर संशोधित या फिर उसके अनुसार ही यहाँ पे किया जाएगा, यानी कि बाल विकास सेवाएं का जो भी अंतर्गत निदेशालय है उसके हिसाब से यहाँ पे चयन किया जाएगा। अब यहाँ पे आप में से काफ़ी सारे लोगों का सवाल ये रहता है कि इसमें जो है सैलरी कितना मिलता है, तो सैलरी आज क्लियर कर देते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए जो सामान्य आंगनबाड़ी सेविका होगी उनको जो है छप्पन सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे, जो मिनी आंगनबाड़ी सेविका होगी उनको जो है चौवालीस सौ रुपये, और वही जो सहायिका होगी उनको जो है अट्ठाईस सौ रुपये प्रति माह यहाँ पे दिए जाएंगे। तो देख लीजिए यहाँ पे जो है छप्पन सौ रुपये प्रति मंथ के लिए कितना मारामारी होता है, किस तरह से आंगनबाड़ी की भर्ती होती है, ये सब तो आपको पता ही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ और जानकारी दिया गया है जिसको आप एक बार देख लेंगे, ज़्यादा यहाँ पे हम बताना जरूर नहीं समझते हैं। अब यहाँ पे हम समझते हैं कि फॉर्म को फिल कैसे करना है। तो फॉर्म को फिल करने के लिए देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि आपको हम यहाँ पे दिखा देते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि आवेदन पत्र का नमूना एवं रिक्त आंगनबाड़ी केंद्रों की सूची जिला प्रोग्राम कार्यालय एवं संबंधित बाल विकास परियोजना कार्यालय पर चिपका दी गई है। यानी कि आपका जो भी प्रखंड में बाल परियोजना कार्यालय है वहाँ पे चिपका दी गई है, या फिर जो आपका प्रोग्राम कार्यालय है वहाँ पर भी यहाँ पे चिपका दी गई है, जहाँ से आवेदन कैसे, आवेदन का प्रारूप क्या रहेगा, किस तरह से उसका नमूना रहेगा वो भी बताया गया है, और कितना रिक्त पद है वो भी बताया गया है। तो वहाँ से आपको जाकर जो है आवेदन ले लेना है, या फिर उसके हिसाब से आपको कहीं साइबर कैफे से टाइपिंग करवाना है। उसके बाद देख सकते हैं कि आवेदिका द्वारा आवेदन पत्र के साथ जो भी आवश्यक प्रमाण पत्र है उस सभी पे जो है सेल्फ अटेस्टेड करके एप्लीकेशन के साथ आपको लगाना होगा। और लगाने के बाद देख सकते हैं कि मूल प्रमाण पत्र आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु आयोजित आम सभा में प्रस्तुत करना होगा। और पूर्व जो आवेदन होंगे, जैसे कि आवेदन आप सही से नहीं भरते हैं या फिर समय जो भी रखे गए हैं समय के बाद आप यहाँ पे फॉर्म को फिल करते हैं तो आपका जो है मतलब फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए कि फॉर्म आपको कहाँ जमा करना है, ठीक है। तो फॉर्म को फिल करने के बाद देख सकते हैं कि आवेदन का जो तिथि है और स्थान है यहाँ पे दिया गया है कि स्थान जिला जो प्रोग्राम कार्यालय मतलब कलेक्ट्री ऑफिस है सीहोर, वहाँ पे जो है आपको जमा करना पड़ेगा। मतलब सीहोर जिला में जो भी कलेक्ट्री ऑफिस है, जिला प्रोग्राम कार्यालय है, वहाँ पे आपको जमा करना होगा सात पाँच दो हज़ार बाईस से लेकर छब्बीस पाँच दो हज़ार बाईस तक। और ध्यान रखिएगा छुट्टी के दिन आप जाइएगा तो यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म जमा नहीं लिया जाएगा। यानी कि जैसे कि मान लीजिए संडे को आपको नहीं जाना है, जिस भी दिन छुट्टी है उस दिन नहीं जाना है, जब भी आपका कार्यालय चलता है उस समय जाकर जो है आप जमा कर सकते हैं। आपका जो मेधा सूची का प्रकाशन है तीन छः दो हज़ार बाईस को किया जाएगा और किसी प्रकार का आपत्ति है तो आप तीन छः दो हज़ार बाईस से दस छः दो हज़ार बाईस के बीच में आपत्ति मतलब अपना दायर कर सकते हैं। तो ये जो है सारा जानकारी है। इस तरह से जो है आंगनबाड़ी की वैकेंसी निकाली गई है। अगर फॉर्म को आप फिल करना चाहते हैं तो फटाफट को फॉर्म को फिल कीजिए और अपना स्थान यहाँ पे सुनिश्चित कीजिए। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है आंगनबाड़ी जो सेविका और सहायिका की भर्ती निकाली गई है उसके रिगार्डिंग मैंने सारा जानकारी आपको प्रोवाइड कर दिया है। आप कौन से ज़िले से आते हैं एक बार कमेंट करके बताइए, उसके रिगार्डिंग अगर कोई वैकेंसी आती है तो आपको हम बताने की कोशिश करेंगे। क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है आपको पता ही है कि जो भी आम सभा लगाए जाएंगे उसके हिसाब से जिनका भी ज़्यादा मार्क्स होगा उनका जो यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। ये तो आप सभी को पता ही है, कई बार मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। इस तरह से सारे काम किए जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपके मन में कोई सवाल होगा तो नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।